BILASPUR के CONGRESS कार्यालय में पहुंचने पर पूर्व सांसद SURESH CHANDEL का जहां पर कांग्रेसी कार्यकर्ताओं ने जमकर स्वागत किया, वहीं पर SURESH CHANDEL ने कहा कि कुछ समय से भाजपा में संवाद और संभाल की कमी देखने को मिली और भाजपा के अंदर कुछ लोग उन्हें रिटायर करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन वे अभी भी प्रदेश की सेवा करना चाहते थे, इसलिए जब भाजपा में रास्ते बंद होते नजर आए तब उन्होंने और रास्ते तलाशने की कोशिश की।
BILASPUR के CONGRESS कार्यालय में पहुंचने पर पूर्व सांसद SURESH CHANDEL का जहां पर कांग्रेसी कार्यकर्ताओं ने जमकर स्वागत किया, वहीं पर SURESH CHANDEL ने कहा कि कुछ समय से भाजपा में संवाद और संभाल की कमी देखने को मिली और भाजपा के अंदर कुछ लोग उन्हें जबरी रिटायर करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन वे अभी भी प्रदेश की सेवा करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने जब भाजपा में रास्ते बंद होते नजर आए तब उन्होंने और रास्ते तलाशने की कोशिश की। SURESH CHANDEL ने कहा कि CONGRESS से उनकी बातचीत हुई और CONGRESS पार्टी ने कहा कि अगर आप देश की प्रदेश की सेवा करना चाहते हैं तो उनके लिए द्वार खुले हैं। उन्होंने कहा कि CONGRESS पार्टी देश की पुरानी पार्टी है, देश के लिए बलिदान का इतिहास रहा है और इस पार्टी से जुड़कर वे अपना करियर आगे बढ़ाने जा रहे हैं।
साल काम किया और मैं, जैसा मैंने कहा कि मैं समाज के प्रति काम करने की एक बचपन से इच्छा थी, उसको मैंने भारतीय जनता पार्टी की तरफ से काम किया और अभी पिछले विधानसभा चुनाव के बाद से मुझे ऐसा लगा कि पार्टी की कार्यशैली में काफ़ी चेंज आ रहा है और पार्टी के अंदर संवाद और संभाल की कमी हो गई। जहां संवाद कम हो जाता है वहां विवाद जरूर पैदा होता है। मैंने बहुत प्रयास किए बात करने के, लेकिन संतोषजनक उत्तर नहीं मिला। मुझे लगा कि कुछ लोग मेरे जो समाज के प्रति काम करने की इच्छा है उसको कर्व करना चाहते हैं और मुझे जबरी रिटायर करने की भी कुछ लोगों की कोशिश हो सकती है। जब मुझे लगा तो मुझे लगा कि मुझे एक तरफ रास्ता बंद हो रहा है तो मुझे और रास्ते तलाशने चाहिए। मुझे CONGRESS पार्टी के नेताओं की तरफ से या विचार विमर्श हुआ, उन्होंने कहा कि आप काम करना चाहते हैं, हमारे यहाँ स्वागत है। धीरे धीरे बातचीत आगे बढ़ती गई और मैंने इस पार्टी को चुना है। मैं ये अच्छी तरह जानता था कि ये 100 साल से ज़्यादा पुरानी पार्टी है जिसने महात्मा गांधी जी जैसे, जवाहरलाल नेहरू जी जैसे, लोकमान्य तिलक जैसे नेता पैदा किए हैं, जिसने आज़ादी के आंदोलन में इतना लंबा योगदान दिया है और बहुत सेक्रीफाइस की है। ऐसी पार्टी में मैं जुड़ा हूँ, मुझे इसका स्वाभिमान।
SURESH CHANDEL ने अनुराग ठाकुर पर भी कटाक्ष करते हुए कहा कि अनुराग ठाकुर जनसंपर्क में पिछड़े हैं, लोगों से उनका संपर्क कम रहा है, ज्यादातर वे बाहरी दौरों पर रहे हैं। निश्चित रूप से इस बार CONGRESS पार्टी हमीरपुर क्षेत्र से जीत दर्ज करेगी और जीत का परचम लहराएगी।
तैयार बैठी हुई है। जनता के मन में उनके जितना संपर्क होना चाहिए था उसके ऊपर सवाल है और जनता को कई बार ये भी लगता है कि वो विदेशों में ज़्यादा रहे और यहाँ कम रहे, क्योंकि आए दिन टीवी पर वो विदेशों में क्रिकेट खेलते हुए, खेलते हुए नहीं कह सकते, लेकिन क्रिकेट को देखते हुए दिखते रहे। तो लोगों को ये मन में लगता था कि वहाँ ग्लैमर की दुनिया में है, आनंद की दुनिया में है और यहाँ तो लोगों के बीच में पसीना बहाना पड़ेगा, उनकी समस्याएं सुननी पड़ेंगी, उनसे रूबरू होना पड़ेगा। शायद इस चीज़ की तरफ उन्होंने कम ध्यान दिया, जिसके कारण आज पब्लिक में उनके प्रति गुस्सा है इस बात का, और आने वाले समय में उस गुस्से का इजहार पब्लिक चाय की दुकानों में इधर उधर चर्चा करते हुए करती भी है और मुझे लगता है वोट के समय में भी उसका इजहार करेगी।